Hello friends, good morning, welcome back to your own channel tradetarget. सबसे पहले अगर इंडेक्स पे नज़र डालें, आप देख सकते हैं कल के कल के दिन इंडेक्स कुछ इस तरह से भागे थे जैसे कोई स्मॉल कैप कंपनी भागती हैं पाँच परसेंट आठ परसेंट। तो कल तो पाँच परसेंट कॉमन हो गया था, बिल्कुल होल्ड लगी होल्ड लगी हुई थी, दौड़ लगी हुई थी, कौन कितना तेज़ भागता है, तो वो आपको होते हुए दिख रहा है। और जब हम कल क्लोज हुए थे चौदह हज़ार दो सौ इक्यासी के आसपास, और इस वक्त जो निफ्टी चल रहा है sgx nifty चौदह हज़ार तीन सौ तिहत्तर के आसपास, दैट्स मीन क्लियरली हमें पता चल रहा है कि अच्छे खासी गैप अप ओपनिंग हो सकती है और शॉर्ट टर्म में जो ट्रेंड है वो रिवर्स हो चुका है। जी हाँ, पहला टारगेट क्या निकल के आ रहा है, पहला ऑलरेडी ऑलरेडी जो चौदह हज़ार पचास से लेकर सौ का था हर्डल, वो निफ्टी ने कल ब्रेक कर दिया है। आप यहाँ देख सकते हैं जो क्लोजिंग हुई है दो सौ इक्यासी के आसपास, दिस इज़ ग्रेट. आपको सीधा कुछ ही दिनों में चौदह हज़ार पाँच छः सौ का जो लेवल है, और पहले चार सौ पचास और उसके बाद छः सौ का लेवल है, वो आपको आते हुए नज़र आएगा। इसमें मुझे कोई ज़्यादा घबराहट होनी है लेवल आप सभी को बोलने में। असली जो अप ट्रेंड है वो आएगा जैसे ही निफ्टी अपना जो हाई है अभी लाइफ टाइम हाई है चौदह हज़ार सात सौ पचास को वो एक बार ब्रेक करता है, सिंगल सिंगल अटैम्प्ट में ब्रेक नहीं करेगा, वो आप भी जानते हैं। फिर भी टाइम एंड अगेन आपको बोलता हूँ, एक दो दिन टाइम लगेगा, वहाँ पे जाने के बाद वापस आएगा, उसके बाद एक बार ब्रेक कर देता तो आपको सीधा निफ्टी पंद्रह हज़ार एक सौ तक आपको जाता हुआ नज़र आएगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखें। आज के लिए लेवल्स वही हैं, चार सौ पचास से लेकर चार सौ तक का एक अहम रेजिस्टेंस होने वाला है। और नीचे का जब तक निफ्टी चौदह हज़ार से लेकर चौदह हज़ार पचास के बीच में है, हमको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत है नहीं। वहीं आज के दिन देख सकते हैं दो फरवरी के दिन जब सारे के सारे global market हैं, सभी ने अच्छा पार्टिसिपेट किया है। नैस्डैक भी कल देख सकते हैं ढाई परसेंट के ऊपर कारोबार करता हुआ नजर आया आपको कल रात में। दैट्स मीन जो जो पूरा ग्लोबल मंदी थी और वो एक ही दिन में छटते हुए नजर आई है हमें। कुछ जो हमारे वहाँ बहुत अहम इवेंट था वो कल हो चुका है, प्लस हमारे इवेंट वो देश में हमारे हुआ था, लेकिन नज़रें पूरी दुनिया की थी क्योंकि पूरी दुनिया को बिजनेस हमारे इंडिया में भी करना है। कुछ ऐसी पॉलिसीज़ आती जो उनको ख़राब लगती तो आपको मार्केट यहाँ से लहू लुहान होता हुआ दिखता, लेकिन मार्केट ने उसको चीयर अप किया, थम्स अप किया और इसीलिए हमारे चेहरे भी खिले हुए हैं। बात करें अगर commodity market की तो आप देख सकते हैं क्रूड ऑयल, जी हाँ, ढाई परसेंट क्लोज तो तीन परसेंट के आसपास जंप आते हुए दिख रही है। नेचुरल गैस में तो आग लगी है, पूरा नौ परसेंट का जंप हुआ है, बहुत रेयर होता है, पिछले सिर्फ दो दिन से ऐसा भाग रहा है, ये आप क्लियरली देख पा रहे हैं। तो इससे रिलेटेड जितने भी शेयर हैं वो वो भी आपको दौड़ते हुए भागते हुए दिखेंगे। वहीं बात करें गोल्ड में, गोल्ड डेढ़ परसेंट की फिसलन के साथ बंद हुआ है अड़तालीस हज़ार तीन सौ छियासी के आसपास, जो काफ़ी ऊपर था एक टाइम पहले, वहाँ से अभी अच्छे खासी इसमें नीचे के लेवल पर है, बट फ्रेश बाइंग के लिए ये लेवल अच्छे हो सकते हैं। वहीं सिल्वर की बात करें, सिल्वर तो नीचे के लेवल से एक दस परसेंट तक ऊपर था और, और अभी जो चल रहा है करीबन छः परसेंट अप चल रहा है। और उसी के साथ आप यहाँ इजीली पढ़ सकते हैं कि सिल्वर ने जो दस परसेंट जंप लगाया था और अभी छः परसेंट का चल रहा है, अपने आठ साल के अपने आठ साल के ऊंचाई पर चल रहा है, यानी लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है। तो ये एक अनदर अपडेट है सिल्वर के रिगार्डिंग।
बात करें currency market की तो आप देख सकते हैं सारे के सारे इंडेक्स हरे में दिखाई दे रहे हैं आज। यूएसडी आईएनआर जो सबसे जो 73 से नीचे फिसल गया था वो वापस 73 के ऊपर आ चुका है, ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो this is again good sign for us. वहीं बाकी यूरो आई एन आर कह लो या बाकी जितने भी हैं वो भी आपको आज हल्के हरे निशान में ही नज़र आ रहे हैं। तो मार्केट ने मार्केट ने सिर्फ एक ही बजट ने सिर्फ इक्विटी मार्केट नहीं पूरा global market को साथ दिया है। commodity market कह लो या फिर currency market, सभी में एक सभी हरे निशान में है। ये आपको क्लियरली अप ट्रेंड में दिख रहे हैं सभी। वही नतीजों के लिहाज के बात करें, आज है 2 फरवरी और आज देख सकते हैं किन कंपनीज के रिजल्ट आने हैं। एच डी एफ सी आप सभी की फेवरेट, अजंता फार्मा, बलरामपुर चीनी, चीनी का दिग्गज और डिक्सॉन और, और भी आप यहाँ देख सकते हैं पूरी लंबी लिस्ट है, सभी के रिजल्ट आज आने हैं। साथ ही में विनती ऑर्गेनिक के रिजल्ट भी आज आने हैं। तो इन नतीजों के लिहाज से भी ये कंपनियों के लिए आज अहम दिन होगा। अब बात करते हैं अगर इंट्राडे प्ले करना चाहते हैं कौन से स्टॉक में कल न्यूज़ जिनके रिजल्ट आ चुकी है। पीवीआर की कल रिजल्ट आए थे, और नहीं पीवीआर पे न्यूज़ है आज के दिन। पीवीआर का क्यूआईपी आ रहा है 14,040 के प्राइस पे, जो एक अच्छा प्राइस है, आपको नज़र रहनी चाहिए इस पर। आज इस पे शेयर पे आपको हलचल हुए नज़र रहेगी, इंट्राडे प्लेयर अच्छा हो सकता है। दूसरी खबर, दूसरी रिजल्ट आए हैं कैस्ट्रॉल इंडिया के कंपनी ने जो नेट प्रॉफिट है, यानी जो प्रॉफिट है वो इस क्वार्टर में आए पाँच सौ बयासी करोड़ और पिछले, पिछले क्वार्टर में आए थे एक सौ सत्तासी। दैट्स मीन आपको दिख रहा है यहाँ से अच्छा खासी जंप दिख रही है। वहीं बात करें हम रेवेन्यू की वाई ओ वाई बेसिस पे, पिछले साल थे दिसंबर क्वार्टर में 935 और इस बार आए हैं 2997। तो आप देख सकते हैं कितनी भयंकर जंप है। तो ये इस हिसाब से भी ये आज के लिए कंटेस्टेंट हो जाता है for the intraday player. Next बात करें कोल इंडिया, कोल इंडिया के प्रोडक्शन के रिलेटेड कुछ आए जो उन्होंने जो उनकी प्रोडक्शन है जनवरी में पिछले साल आए थे 63.1 मिलियन टन के उन्होंने किया था। वो भी कब, 2020 के जनवरी में उन्होंने जो प्रोडक्शन है कोल का 63.1 मिलियन किया था। वही खबर निकल के आ रहा है जनवरी 2021 वाज 60 मिलियन, यानी कि वहाँ पे जो उनका प्रोडक्शन में हल्की सी कमी आई है। इस चीज़ पे भी आप नज़र रख सकते हैं, आज के लिए भी इंट्राडे प्लेयर हो सकता है आपके लिए। वहीं दूसरी खबर निकल के आ रही है आयशर मोटर के रिगार्डिंग, जो उनका ब्रांड है रॉयल एनफील्ड, तो उन्होंने क्लियरली कहा है कि the company sold sixty eight, sixty eight thousand eight eight seven unit of Royal Enfield in January 2021। और जो वही यूनिट जनवरी 20 में कितने थे, 63,520 पिछले साल सेल किए थे जनवरी के महीने में, और इस साल किए 68,000। दैट्स मीन इस साल उन्होंने ज़्यादा अपनी जो उनकी बाइकें हैं वो ज़्यादा बिकी हैं, मतलब कंपनी के सेल्स बढ़ी है, वो आपको यहाँ से नज़र आ रहा है। तो इसके लिहाज से भी इस शेयर पे एक्शन बनता हुआ नज़र आएगा।
बात करें एफ I S की, एफ I S की बात करें और डी I S की, कल के दिन बुल की एक बार मार्केट में वापस एंट्री हो चुकी है। चौदह हज़ार चौ-, चौदह हज़ार चौरानवे का एक बहुत अच्छा आंकड़ा उन्होंने बाय कल बाइंग किया है। वहीं F I D I S की तरफ से एक छोटी सी अमाउंट की सेलिंग हुई है। देखना है कि ये अमाउंट दोनों तरफ कितना सस्टेन हो पाता है, क्या एफ I S वापस दम, दमदार बाइंग करते हैं या फिर ये सेलिंग करते हैं। मार्केट के लिए अब मार्केट की जो दिशा है उसको, उसको निर्देश उसको बताएगा। वहीं बात करें अगर हम इंडिया विक्स की, इंडिया विक्स का, का कल काफ़ी अच्छा कूल हो चुका है, करीबन आठ परसेंट का कूल हो चुका है। अगर जैसे जैसे नीचे और आता है तो मार्केट में ट्रेड करने के लिए काफ़ी या फिर इन्वेस्ट करने के लिए काफ़ी अच्छा माहौल क्रिएट हो जाएगा। जो एक डर है वो थोड़ा कम होते हुए नज़र आएगा। और आज के लिए सबसे अहम प्लेयर हो जाता है कोरोमंडल इंटरनेशनल। जी हाँ, कोरोमंडल का रिजल्ट आया है, रिजल्ट आया है वाई ओ वाई बेसिस पे जो है नेट सेल में, नेट सेल की बात करें सेवन पॉइंट सेवन सिक्स जो कि बहुत अच्छा है। थोड़ा सा डिटेल में और जाके समझे आप, सबसे पहले पहले यहाँ समझते हैं नेट सेल की बात करें, नेट सेल seven point seven six percent jump हुई है जो दिसंबर नाइनटीन में थी। ना दिसंबर नाइनटीन से लेकर दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी, मतलब जो साल ख़त्म हो चुका है पूरे साल का सेल्स की अगर बात करें तो सेवन पॉइंट सेवन सिक्स की ग्रोथ हुई है, जो कि एक अच्छा नंबर है, बुरा बिल्कुल नहीं है। किसी भी कंपनी का सेल्स, सेल्स इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसकी कंपनी अच्छा कर रही है नहीं कर रही है जानने के लिए। बात कर ले क्वार्टरली नेट प्रॉफिट की, कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है twenty six point two percent jump हुआ है पिछले क्वार्टर से रिगार्डिंग। पिछले साल यानी दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस के दिसंबर में और इस बार के दिसंबर दो हज़ार बीस में वहाँ से कंपेयर कर रहे हैं, वाई ओ वाई बेसिस पे कर रहे हैं, तो आपको क्लियरली नज़र आया है twenty six point two percent का नेट प्रॉफिट में जंप आया है और सेवन पॉइंट सेवन सिक्स का नेट सेल में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दोनों नंबर है, मतलब दोनों पैरामीटर में कंपनी ने बहुत अच्छा रिजल्ट पोस्ट किया। वहीं एबिटा की बात कर लें, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में था चार सौ इकतालीस करोड़ और इस बार आया है दो हज़ार बीस के दिसंबर में पाँच सौ आठ करोड़, यानी कि एबिटा भी यहाँ पर पंद्रह पॉइंट टू का जंप हुआ है, एबिटा जंप हुआ है पंद्रह परसेंट, सेल जंप हुई है sales year on year basis seven point seven six और क्वार्टरली नेट प्रॉफिट, प्रॉफिट जो जंप है छब्बीस परसेंट, यानी कि तीनों बेहतरीन हुई है। आखिरी में बात कर लें ईपीएस की, ईपीएस भी दो हज़ार उन्नीस में था नौ और दो हज़ार बीस में हुआ है ग्यारह, यानी कि कंपनी ने चारों के चारों पैर ईपीएस भी जंप किया है, EBITDA, sales, revenue, quarter basis पे, ईयर ऑन बेसिस पे, सारे के सारे पैरामीटर पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। तो आज के लिए बहुत तगड़ा कंटेस्टेंट हो जाता है फॉर इंट्राडे प्लेयर। मेरे पास तो इसकी होल्डिंग है, बट अगर आपके पास नहीं है तो इस पर आज आपको नज़र रखना या फिर इंट्राडे पे काफ़ी अच्छा मुनाफा दे सकता है।
और वही आज न्यूज़ आज के दिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो जाती है इंडिगो का आईपीओ की। जी हाँ, आखिरी लाइन आप पढ़ सकते हो कि आज के दो है, 2 फरवरी और आज के दिन इसकी इस कंपनी की होनी है लिस्टिंग। तो इस पर भी नज़र रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि लिस्टिंग कैसे होती है और लिस्टिंग होने के बाद ये कैसे पर, कैसे परफॉर्म करता है। तो इसमें एकदम से प्रॉफिट बुकिंग आती है या फिर ये शेयर और भी भागता है, जैसे शेयर हमको भागते हुए नजर आए, क्योंकि आज के दिन मार्केट रहने वाले बुलिश और हो सकता है धक्के में ऊपर और ऊपर चला जाए आफ्टर, आफ्टर लिस्टिंग। सो इस चीज़ पे भी नज़र रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जिस पर्पज़ के लिए आपने इसको बाई किया था, पर्पज़ मत भूलना। जिस अगर आपका लिस्टिंग गेन था तो लिस्टिंग गेन लेके निकलना, या उसके बाद एक्स्ट्रा लालच करना, या फिर लॉन्ग टर्म या फिर शॉर्ट टर्म, जिस पर्पज़ के लिए था वो पर्पज़ याद रखना कि अदर लालच या फिर एक्स्ट्रा लालच नहीं होनी, या फिर जो आपका प्रॉफिट था कहीं वो, वो भी ना चले जाए, दोनों तरफ के लिए रेडी रहना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल को पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाइए, और लिंक जो है free open free demat account का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, और प्राइवेट चैनल का प्रोसेस भी पूरा डिटेल में उसमें है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time happy investing, thank you so much.